नमस्कार बच्चों, मैं हूँ आपकी दोस्ट फूलकुमारी आप सब मेरे छोटे भाई मुन्ना को तो जानते ही हैं आईए आज मैं आपको अपनी छोटी बेहन से मिलवाऊंगी जिसका नाम है छुटकी और आज की मेरी कविता का शीर्शक है नहाना चुटकी को नहलाओ जी, मैला दूर भगाओ जी पहले उसे लगाओ तेल, फिर होगा मालिश का खेल और बाद में पानी साबुन साथ साथ में गाने की धुन चुटकी को नहलाओ जी, मैला दूर भगाओ जी छुटकी पानी को छपकाती है खुश हो होकर नहाती है लाओ जी अब तौ लिया छुटकी ने नहा लिया धन्यवाद पच्चों क्या आप जानते हैं गर्मी में ठंडे ठंडे पानी से और खुश्पुदार साबन शाम्पू से नहाने में मजा तो आता ही है साथ ही सारे शरीर की गंदिगी और मैल भी भाग जाता है इसलिए हमें रोज नहाना चाहिए ताकि हम बन जाएं साफ सुत्रे प्यारे बच्चे क्या आपको भी नहाने में ऐसे ही मजा आता है मुझे भी बताईए और सुनते रहिए अपनी दोस्त फूल कुमारी को